आपको पता है जहां पर एंगल कम होगा रिपल्सन ज्यादा होगा, रिपल्सन ज्यादा होगा तो बॉन्ड लेंथ क्या होगी, बढ़ जाएगी। जय हिंद फ्यूचर डॉक्टर्स, आप सभी का स्वागत है इंडिया के अमेजिंग प्लेटफॉर्म Bhautiki Plus पर। और आज हमारा टॉपिक है VSEPR theory. तो आइए स्टार्ट करते हैं VSEPR theory. क्या फुल फॉर्म होता है VSEPR का? Valence shell electron pair repulsion theory. सबसे पहले अगर हम बात करेंगे ये थ्योरी है ना किस चीज के लिए डेवलप की गई है, तो ये जो थ्योरी है इस थ्योरी से हम डिसाइड करते हैं मॉलिक्यूल के शेप को। क्या बोलती है theory? The shape of molecule depends upon total number of bond pair and lone pair of central atom. तो किसी भी मॉलिक्यूल का शेप अगर हमें निकालना है तो ये हमने कहा काय के ऊपर डिपेंड करता है, सेंट्रल एटम के टोटल लोन पेयर और बॉन्ड पेयर पे। सेंट्रल एटम के ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर्स होते हैं ये अपने आप को स्पेस में इस तरीके से अरेंज करते हैं कि इनके बीच में रिपल्सन जो है वो मिनिमाइज हो जाए। और रिपल्सन का जो ऑर्डर होता है, सबसे ज्यादा रिपल्सन होता है लोन पेयर लोन पेयर में, फिर लोन पेयर बॉन्ड पेयर, फिर बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर। अगर हम मल्टीपल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड की बात करें तो multiple bond multiple bond repulsion किससे ज्यादा होता है, मल्टीपल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड से। ये किससे ज्यादा होता है, सिंगल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड से। अब इसी में जैसे नेक्स्ट हमारा आता है position of lone pair and multiple bond. अगर मान लिया हमारे पास लोन पेयर आ गया या मल्टीपल बॉन्ड आ गया तो उसको हम किस पोजीशन पे प्लेस करेंगे, कैसे देखेंगे, आइए देखते हैं इसको। जैसे अगर मान लिया हाइब्रिडाइजेशन हमारा sp, sp2 या sp3 है, क्योंकि sp2, sp3 इन सब में अगर हम देखें तो सारे के सारे बॉन्ड एंगल कैसे होते हैं, आइडेंटिकल होते हैं। और अगर सारे के सारे बॉन्ड एंगल आइडेंटिकल हैं तो ऐसे केस में लोन पेयर को आप कहीं भी प्लेस कर सकते हैं। अगर हम बात करें sp3d में, तो sp3d में ऐसा नहीं है। sp3d में देखिए दो तरह के बॉन्ड एंगल हैं। ये वाला एंगल कितना है 120, और अगर हम ये वाला एंगल दिखाएं तो ये कितना है 90, क्योंकि इसमें दो तरह के एंगल हैं। आपको पता है जहां एंगल कम होगा रिपल्सन ज्यादा होगा, जहां एंगल ज्यादा होगा रिपल्सन कम होगा। तो हमेशा हम लोन पेयर या मल्टीपल बॉन्ड को वहां रखेंगे जहां पे रिपल्सन कम हो, मतलब कहां पे रखेंगे, जहां पे बॉन्ड एंगल ज्यादा। इसका मतलब ऐसे केस में हमेशा कहां पर आएगा, इक्वेटोरियल पे आएगा। ये हम बात कर रहे थे sp3d की। इसी में अगर हम बात करें यहाँ पे sp3d2 की, बिल्कुल ऐसी अगर sp3d में sp3d2 में आएगा, हमेशा लोन पेयर को या मल्टीपल बॉन्ड को कहां पे रखेंगे, एक्सियल पे रखेंगे। अगर sp3d3 आएगा, अगर एक लोन पेयर है तो हमेशा इक्वेटोरियल पे रखेंगे, अगर दो लोन पेयर है तो हमेशा एक्सियल पे रखेंगे। इसी में देखने के लिए आता है बॉन्ड लेंथ। हमें यह बताना होता है कि all bond lengths are identical और नॉन आइडेंटिकल। कैसे देखेंगे, अगर मान लिया हाइब्रिडाइजेशन sp3d है, sp3d में आपने देखा दो तरह के बॉन्ड एंगल आ रहे हैं और दो डिफरेंट टाइप की है ना इसमें पोजीशन आ रही है, इसको बोलते हैं इक्वेटोरियल और इसको क्या बोलते हैं एक्सियल। आप देखो एक्सियल जो है ये कितने एंगल पर है हमारे 90 पर, और जो इक्वेटोरियल बॉन्ड है ये कितने एंगल पर 120। आपको पता है जहां पर एंगल कम होगा रिपल्सन ज्यादा होगा, रिपल्सन ज्यादा होगा तो बॉन्ड लेंथ क्या होगी, बढ़ जाएगी। इसीलिए एक्सियल बॉन्ड लेंथ किससे बड़ी होती है हमारी इक्वेटोरियल से। अगर हम बात करें sp3d3 की, sp3d3 में रिवर्स है। इसमें देखिए इक्वेटोरियल के बीच का जो बॉन्ड एंगल है कितना 72 है, एक्सियल वाला 90 है। जहां हमने कहा एंगल कम होगा रिपल्सन ज्यादा होगा, तो इसमें इक्वेटोरियल बॉन्ड लेंथ किससे बड़ी होती है, एक्सियल से। तो इससे बिल्कुल हमने कहा रिजल्ट अपोजिट है।
इसी में जैसे एक और चीज देखने के लिए आती है, हमें पाई बॉन्ड का टाइप देखना होता है, और ये जो पाई बॉन्ड का टाइप देखना होता है किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ। ऑक्सीजन आपको पता है सेकंड पीरियड का एलिमेंट है, ये हमेशा कौन से ऑर्बिटल को इन्वॉल्व करेगा पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन में, टू पी को। तो ये तो फिक्स हो गया कि ऑक्सीजन का तो हमेशा पी आएगा। अब हमें सेंट्रल एटम का देखना है कि वो पी को इन्वॉल्व करेगा या डी को। कैसे देखेंगे इसको, हम देखने के लिए क्या देखते हैं, सबसे पहले देखेंगे हाइब्रिडाइजेशन। अगर हाइब्रिडाइजेशन सेंट्रल एटम का एसपी है, एसपी होने का मतलब ही कितने पी ऑर्बिटल बचे हैं, दो, और दो बचे हैं, इसका मतलब क्या होगा, यहां पर मैक्सिमम दो पी पाई पी पाई आ सकते हैं। यहां देखिए sp2, sp2 का मतलब अभी कितना पी ऑर्बिटल बचा है, एक, तो एक तो पी पाई पी पाई आएगा, और अगर इसके ज्यादा अगर पाई बनेंगे तो बाकी सारे के सारे क्या होंगे, पी पाई डी पाई। यहां देखिए हाइब्रिडाइजेशन क्या है, sp3, sp3d, sp3d2, इनमें सारे के सारे पी यूज हो चुके हैं, और सारे के सारे पी अगर सेंट्रल एटम ने यूज कर दिए तो अब सेंट्रल एटम केवल क्या बना पाएगा ऑक्सीजन के साथ, सिर्फ पी पाई डी पाई। इसी में देखने के लिए आएगा नेक्स्ट प्लेनर और नॉन प्लेनर। तो कैसे देखेंगे प्लेनर और non planar, linear, V shape, T shape, और जिनके नाम में प्लेनर आ रहा है वो सारे के सारे कैसे होंगे, प्लेनर, और रेस्ट हमारे कैसे होते हैं, नॉन प्लेनर। तो देखिए जैसे ये neet 2021 का क्वेश्चन है और इसमें हमें ये मैचिंग दी है, इसको हमें मैच कराना है। जैसे सबसे पहला एग्जांपल यहाँ पे क्या है हमारे पास है ना, PCl5। अगर हमें PCl5 का शेप अगर देखना है कैसे देखेंगे, इसके लिए सबसे पहले हम निकालते हैं स्टेरिक नंबर। कैसे निकालते हैं स्टेरिक नंबर? स्टेरिक नंबर हमारा इक्वल होता है number of sigma bond plus number of lone pair, और नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड किसके इक्वल होते हैं, नंबर ऑफ टर्मिनल एटम। कितने टर्मिनल एटम है यहाँ पे, 5। अब हमें क्या निकालना है, लोन पेयर। लोन पेयर कैसे निकालेंगे, सबसे पहले देखेंगे सेंट्रल एटम पे कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। कैसे देखेंगे, आप सीधा एक तरीका है ना याद रखो, आप तो बस पीरियोडिक टेबल के ग्रुप याद रखो। अगर 13 ग्रुप का एलिमेंट है तो उसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन 3 होंगे, 14 का है 4 होंगे, 15 का है 5 होंगे, 16 का है 6 होंगे, 17 का है तो 7 होंगे, 18 का है तो 8 होंगे। फॉस्फोरस किसका है, ग्रुप 15, कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन 5, और इसमें से वैलेंस इलेक्ट्रॉन में से कोवैलेंसी को माइनस कर देना है। Cl की कोवैलेंसी कितनी, 1, तो 5 माइनस 5 कितना आ गया, 0। तो यहाँ पे लोन पेयर क्या आ गया, 0। और एक और बात आपको बता दें, जहां भी लोन पेयर 0 होंगे वहां पर ज्योमेट्री और शेप क्या होंगे, सेम होंगे। अगर स्टेरिक नंबर 5 है तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, sp3d, और अगर हाइब्रिडाइजेशन sp3d है तो ज्योमेट्री जो है या जो शेप है वो क्या होगा, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। तो देखो ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, तो PCl5 जो आ गया ये ट्राइगोनल बाई पिरामिडल। सेकंड ऑप्शन क्या है हमारे पास, SF6। अब हम SF6 का स्टेरिक नंबर निकाल दें, नंबर ऑफ सिग्मा बॉन्ड कितने हो गए, 6। अगर हमें निकालना है लोन पेयर, सल्फर किस ग्रुप का है, 16, मतलब कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन, 6, 6 माइनस 6 कितना हो गया, 0। फिर से देखो लोन पेयर 0 आ गया, और लोन पेयर हमने कहा जहां भी 0 आएगा वहां पे ज्योमेट्री और शेप क्या होंगे, सेम। अगर हाइब्रिडाइजेशन sp3d2 है तो जो भी हमारी ज्योमेट्री होगी या जो भी हमारा शेप होगा वो कैसा होगा, ऑक्टाहेड्रल। तो SF6 जो है वो कैसा हो गया हमारा, ये ऑक्टाहेड्रल। इसके बाद नेक्स्ट इसमें क्या आ रहा है हमारा, BrF5।
अगर हम बी आर एफ फाइव की बात करें, इसका स्टेरिक नंबर निकालें तो यहां देखो <clears throat> कितने सिग्मा होगा इसमें, फाइव। अगर हम बात करें लोन पेयर की तो ब्रोमीन कौन से ग्रुप का एलिमेंट है, सेवनटीन। कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन, सेवन। सेवन माइनस फाइव कितने इलेक्ट्रॉन, टू। टू इलेक्ट्रॉन मींस कितना पेयर, वन। तो ये आ गया सिक्स, और सिक्स आ गया तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, S P three D two. अब आप एक चीज देखिए, क्या यहाँ लोन पेयर जीरो है? नहीं। और जहां भी लोन पेयर जीरो नहीं होंगे वहां पर हमने कहा ज्योमेट्री और शेप कैसे होंगे हमारे, डिफरेंट होंगे। कैसे निकालेंगे देखिए, बी आर एफ आई पहले इसको अगर हम बना दें तो ये हमने लिया बी आर, और यहां पर है ना ये हम दिखा रहे हैं किसको, F. S P three D two में हमने आपको क्या बताया, S P three D two में अगर लोन पेयर आएगा तो ऑलवेज कहां पर, एक्सियल पोजीशन पे। तो पहले तो हमने इक्वेटोरियल पे एफ रख दिए, अब एक लोन पेयर को कहां पर दिखाना है हमें, एक्सियल पोजीशन पर। तो देखो हमने ये दिखा दिया। अब अगर हम जिससे बात करें यहाँ पे, अगर हमसे पूछा जाए यहाँ पे ज्योमेट्री, तो ज्योमेट्री तो हाइब्रिडाइजेशन के हिसाब से डिसाइड करेंगे, तो ज्योमेट्री तो क्या हो जाएगी, ऑक्टाहेड्रल। लेकिन हमें अगर शेप देखना है तो कैसे देखेंगे, लोन पेयर को बंद कर दो। अगर हम लोन पेयर को बंद कर दें तो देखो सिर्फ हमें ये एक स्क्वायर बनता हुआ दिख रहा है। अब ऊपर से तो पिरामिड गायब हो गया, सिर्फ कहां से पिरामिड बनेगा, नीचे से। तो क्या शेप हमें दिख रहा है, स्क्वायर पिरामिडल। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी आर एफ फाइव कैसा होगा, स्क्वायर पिरामिडल। इसी में किसको और देखना है हमें, बी एफ थ्री को। तो बी एफ थ्री को और देख लें भाई, तो ये है बी एफ थ्री। अगर हम इसका स्टेरिक नंबर निकालें, कितने सिग्मा हो गए यहाँ पे, थ्री। अगर लोन पेयर की बात करें तो बोरॉन कौन से ग्रुप का एलिमेंट है, थर्टीन। थर्टीन मतलब कितने इलेक्ट्रॉन, थ्री। तो थ्री माइनस थ्री कितना आ गया, जीरो। और जहां भी हमने कहा लोन पेयर जीरो, वहां तो हम गारंटी से है ना क्या बता देंगे कि ज्योमेट्री और शेप क्या है, सेम है। तो हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी टू, और एस पी टू है तो शेप या हमने कहा ज्योमेट्री क्या होगी, ट्राइगोनल प्लेनर होगी। तो इसका मतलब है कि बी एफ थ्री जो है वो कैसा होगा हमारा, ये ट्राइगोनल प्लेनर होगा। तो इस तरह से हम कहीं पर भी ज्योमेट्री और क्या डिसाइड कर सकते हैं, शेप को डिसाइड कर सकते हैं। तो मिलते हैं इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।